आज की कहानी दिल दहला देने वाली है जिले के मसरक परखंट अंतरगत बहरवली गाउं में 2022 में सबसे बड़ा स्राव कांड हुआ था जिस घटना में 14 लोग मोद के गाल में समा गये थे जो लोग भगवान भरू से बच गये उनकी आँख की रोशनी चले गई उन्ही में से एक सचीन कुमार है जिसका आँख का रोशनी चला गया है सचीन कुमार पहले लकडी का समान बनाया करते थे जिसे घर का खर्च चलता था लेकिन अब इनका आँख का रोशनी चला गया है और पत्नी घर से निकल कर मजदूरी का घर चलाने में स्वहयोग करती है हमारे पीछे एक वेक्ति है इसके पहले 2022 में सराब कांड हुआ था इस गाह में 14 लोगों की मौत हुई थी और कई लोग बिमार थे उस दोड़ान कई लोग बच गया लेकिन आख का रोशनी चला गया हमारे साथ मौजूद है एक वेक्ति क्या नाम है आपका सचीन कुमार तो यह कैसे मतलब आख से दिखाई दे रहा है बिल्कुल नहीं दिखाई दे रहा है कि अब जहर मंथे पिने से आख चला है यह जैंगे कौई घरा कर नहीं जाता है तो घ्रा तो जांगे कहा पैसा कहांँ से एग्या लोग जो लोग भी जो लोग से लाख किसी भाही नद प्यों बार पार का हुआ रही है जहरली साड़ाब आ रही है हम तो एक कोशिस करेंगे कि किसी भाई को सराब छुने तक नचुएगा ऐसे कि हम समझ रहे हैं कि दारु पीने से कितना गाटा है महसूस कर रहा है यहीं तो हम बात बोल रहा है तक डिया साड़ी हुआ है जी सादी हुआ बच्चे कितने हैं तिन बच्चे अब घर के चलाने वाले कॉन है यह लह कॉइड को दखी तो नहीं लोग रहे हैं यहां यहां जानी जिन्गी तो पूरा बेकार हो गया जिन्गी और मोट से भी बैस्तर जिन्गी है यह बहुता है सचीन कुमार साथ यह सचीन कुमार साथ है 2022 में स्रावकांट बहरवली गाम में हुआ था उसमें इस गाहों के लोग चौदा लोग मौत के मुह में समा गए थे यहां पर उनकी पत्नी है हम बात करेंगे अब घर का आपका मतलब जो इस्तिती है क्या है पहले के अपिक्छा कैसे खर्च चल रहा है कमाने वाले तो हम तो मत दूरी करे जानी तब खर्च चले ला वो समय जब घर हमनी के बनावे ल अपरे बेचा गए इस अब इलाजे उलाजे करावते में आखो चल गए हो का हमरा घर भाह यहां मराई कि घर भानी के धूप में धूपे लागाता ठोंड में ठोंडे लागाता इंट अब खर्च नाए कुछ तो सरकार वरी समनी तम इलाए के चाहिंगे अंधा जे हो गलब ऑखं सरकार कुछ कए के चाहिं कि मौतकर चाहिं का करे कि चाहिं को बलु थीन सबों 153 का बसलों थादेगेध लोगुआ हो एक हो का अऱ्गुआ रिंपी है जील्ग का मैल रेका हो रहा है हम तो ऐिय अश्थ पर्डाह दीक प्राड़की कि दों 15 इख दों 15 εज पर्मूलन कि धर्मूनती पर्मूल तो यह पूस पलानी का घर है सुधू से घर भी नहीं है काफी जिंदगी मतलब की अच्छे से नहीं बीत रही है घर सुधू से नहीं है बच्चे जो पढ़ने जा रहे थे एक खुआब था कि मेरे बच्चे भी निजी स्कूल में पढ़ेंगे अच्छा सिक्षा गरहन करेंगे लेकिन इस तेते इतना है कि एतना खराब है कि मतलब की एक वक्त के भोजन के लिए सुचना पड़ता है आप देख सकते हैं यहाँ पर सुचना पड़ता है कभी काफी रहता है तो कभी कलम नहीं रहता है कभी कलम रहता है तो काफी नहीं रहता है इस्तिति काफी दैनिये हैं और किसी तरह इनके राधिका दिवी के द्वारा मतलब की मजदूरी करके अपने घर को चलाया जा रहा है क्योंकि जो इनके पते थे वो दूसरे परदेश में कमा रहे थे लेकिन जब शराब कांड हुआ उस समय बस तो गया लेकिन इनका आँख के रुशनी चला गया है जिसके वज़त से अब घर का चलाना काफी मुश्किल है और इस मुश्किल भड़ी स्तीती में अपने घर को चलाने के लिए पत्नी काम कर है और किसी तरह घर को संभाल रही है विशाल कुमार लोकल एटीन छपड़ा